हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? ये है हमारा संडे क्यू एन ए, जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करता हूँ। और एक क्वेश्चन छूट जाता है then I am really sorry for that. लेकिन यहाँ पे दोस्तों शुरुआत करते हैं संडे क्यू एन ए की पहले क्वेश्चन के साथ नहीं बल्कि पहली न्यूज के साथ जो हमारे चैनल से रिलेटेड है, आपके अपने चैनल से रिलेटेड है कि आपने हमको पहुंचा दिया फोर्ब्स की लिस्ट में। फोर्ब्स मैगजीन आप जानते होंगे, फोर्ब्स इंडिया, इनका जो वेबसाइट है, इनकी जो मैगजीन है, इसमें लिस्ट आती है top billionaires, top influencers, top digital stars. तो ऐसी लिस्ट इन्होंने 2023 के लिए निकाली जहां पे सारे यूट्यूबर्स और इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर्स को जो है उन्होंने यहाँ पे जज किया, जहां पे इंडिया के अंदर जितने भी होंगे इंस्टाग्राम और यूट्यूब के क्रिएटर्स, हो सकता है 10 लाख हो, 20 लाख हो, या हो सकता है 1 करोड़ हो, मुझे नहीं पता कितने नंबर्स है। उसमें टॉप 100 की उन्होंने लिस्ट निकाली जिसमें आपके भाई के चैनल का यानी कि आपके अपने चैनल का जो नंबर है वो ओवरऑल रैंक में, मतलब जहां पे कॉमेडी भी है, ब्यूटी भी है, सब कुछ है, वहां पे थर्टी फिफ्थ नंबर पे आ गया टॉप 100 के अंदर, और टेक की कैटेगरी के अंदर फिफ्थ नंबर पे आया है ऊपर से। तो यहाँ पे ये हमारे चैनल के लिए बहुत बड़ी बात है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप पढ़ सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आपके और कौन से फेवरेट क्रिएटर्स है जो इस लिस्ट में आए हैं, किस नंबर पे आए हैं, चेक कर सकते हैं। और हमारे चैनल के बारे में वहां पे क्या कुछ लिखा है ये भी आपको देखने मिल जाएगा। तो कंग्रेचुलेशन आपको भी, मुझे भी, मुबारक हो आपको और मुझे भी, बहुत खुशी की बात है। और यहाँ पे हमारे जो चैनल के सपोर्टर्स है और चैनल के जो हेटर्स है उनका बहुत बड़ा योगदान है हमको यहाँ तक पहुंचाने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है ये। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं अब पहले क्वेश्चन के साथ हमारे क्यू एन ए की। पहला क्वेश्चन पूछा है आर्यन पटेल ने, बोलते हैं मेरे पास एक iPhone ऑलरेडी है, मैं IT का स्टूडेंट हूँ, बीटेक का, और मैं कंफ्यूज हूँ एक विंडोज लैपटॉप और एक MacBook के बीच में। ये बोलते हैं कि कौन सा MacBook मुझे लेना चाहिए, एयर M1 लेना चाहिए, एयर M2 लेना चाहिए, आठ जीबी रैम लेना चाहिए, पाँच सौ बारह जीबी लेना चाहिए, क्या एक्सटर्नल एसएसडी इसमें सपोर्ट करेगा क्या, और MacBook का जो डिस्प्ले है इन एयर वालों का ये सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला है, तो मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, मुझे डे टू डे टास्क करने, कोडिंग करने, कंटेंट वॉचिंग करना है और वेब ब्राउजिंग करना है, या फिर मुझे M1 Pro के फोर्टीन सिक्सटीन इंचेस के लिए जाना चाहिए। तो आर्यन पटेल आपका जो क्वेश्चन है उसका आंसर जो है थोड़ा आपको भी तलाश करना पड़ेगा, थोड़ा आपको मैं भी बताता हूँ। आपको क्या तलाश करना पड़ेगा कि कोई ऐसा एप्लीकेशन या ऐसी कोई चीज, ऐसा कोई सॉफ्टवेयर आपको चलाना है क्या जो सिर्फ विंडोज पे ही काम करता है, मैक ओएस पे नहीं। अगर वैसा है तो आपको विंडोज के लिए जाना चाहिए। अगर आपने एक बार डिसाइड कर लिया कि ऐसा कुछ नहीं है, मैक ओएस के साथ भी आप जो है अपना काम निकाल सकते हो, तो उस केस में आपके लिए जो स्टोरेज नेसेसरी है two fifty six GB, five one two GB, वो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा कि आपके लिए कितना रिक्वायर्ड है। और आपका जो काम है उसके लिए एट जीबी रैम जो है वो सफिशिएंट रहेगा, सोलह जीबी की आपको जरूरत नहीं, लेकिन लेंगे तो अच्छा रहेगा, लॉन्ग टर्म यूज के हिसाब से आपके लिए सही रहेगा वो। रही बात सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट की, तो उसके बारे में आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जो आपका काम है उसमें सिक्सटी हर्ट्ज के और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एक ही रहेगा सब आपके लिए, क्योंकि ये कोई फोन तो है नहीं कि दिन भर आप स्क्रोल इसके ऊपर करते रहेंगे, आप अपना काम करेंगे तो वहां पे रिफ्रेश रेट का इतना कुछ जो है काम नहीं रहने वाला आपके काम में। एक्सटर्नल एसएसडी हर MacBook के ऊपर सपोर्टेड है, फुल फ्लेज कंप्यूटर जैसे विंडोज का कंप्यूटर होता है, कोई भी एप्लीकेशन थर्ड पार्टी पायरेटेड कुछ भी आप उस पर इंस्टॉल कर सकते हैं, इस पे भी कर सकते हैं आप। और अगर आपको हैवी ड्यूटी टास्क करना है, बाद में जाके आप कंटेंट क्रिएशन भी करना चाहते हो, वीडियो एडिटिंग भी करना चाहते हो, हैवी हैवी सॉफ्टवेयर चलाना चाहते हो, तो M1 Pro के जो 14 या 16 इंचेस वाले मॉडल है उनके लिए जाना ज्यादा समझदारी। अगला क्वेश्चन है दीपिका का, ये बोलती है कि iPhone 15 लिया है, उसमें वीडियोस की ब्राइटनेस बहुत कम आती है, इंस्टाग्राम पे यूट्यूब पे आज मैंने iPhone के camera से वीडियो शूट करके डाली तो उसमें भी मुझे सेम इशू लग रहा है, क्या करना चाहिए? सर्विस सेंटर वाले बोल रहे हैं कि iOS 17.1 वन का वेट करो। दीपिका, iPhone की जो camera है, जितने भी camera कंपैरिजन मैंने बनाया, जिसमें 15 15 प्लस की वीडियोस भी है, दूसरे फोन के साथ मैंने कंपेयर किया, वहां पे आप देखिए बहुत ही ब्राइट, बहुत ही क्लियर और बहुत ही अच्छी डायनामिक रेंज वाले वीडियोस जो है iPhone 15 सीरीज के फोन निकालते। और ये चीज मैं सिर्फ मतलब इसका इंडिविजुअल camera की रिव्यू करके नहीं बता रहा हूँ, आपको कंपैरिजन करके बता रहा हूँ, चाहे वो S23 ultra हो या पिक्सल 8 प्रो हो, सबके साथ मैंने ये चीज किया है। तो ये तो या तो आपके यूनिट के साथ प्रॉब्लम हो सकता है या फिर आपकी अंडरस्टैंडिंग के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। अगर यूनिट के साथ प्रॉब्लम है और सर्विस सेंटर वाले इसको एक्नॉलेज कर रहे हैं तो सॉफ्टवेयर अपडेट जो है ऑलरेडी आ चुका है, आप चेक कर सकते हैं, फिर भी प्रॉब्लम है तो आप जाके उनसे एक रिपेयर या रिप्लेसमेंट डिमांड कर सकते हो। लेकिन अगर वैसा प्रॉब्लम नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, आपके iPhone की सेटिंग्स के अंदर camera के अंदर आप एचडीआर वीडियो को ऑफ करके भी देख सकते हैं वीडियो निकाल के, क्योंकि हो सकता है ये वीडियो जिस डिवाइस पे आप देख रहे होंगे वो एचडीआर को सपोर्ट नहीं करता होगा और उस केस में वीडियो जो है डार्क आपको दिखाई देगी। और एक और सोल्यूशन आप ये भी निकाल सकती है इसका कि आपकी वीडियो जो है किसी और की 15 के वीडियो के साथ आप कंपेयर करके देख सकते हैं। एप्पल स्टोर पे आप विजिट करेंगे तो वहां पे भी एक फोन रखा होगा, उससे निकाली हुई वीडियो को आप एयर ड्रॉप करके अपने फोन में लेके भी कंपेयर करके देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है स्पेस गेमर्स का। ये बोलते हैं बहुत पुराना आपका सब्सक्राइबर हूँ, 15 pro max के camera के लेफ्ट साइड में फ्रंट एंड बैक में ओवर हीटिंग हो रहा है। मैं एप्पल फैन बॉय हूँ, लेकिन एंड्रॉइड भी यूज करता हूँ, IOS भी यूज करता हूँ, मुझे iPhone पसंद है, स्मूथ है इसलिए, और एंड्रॉइड मुझे थोड़ा सा let down लगते हैं। मेरा iPhone अपडेटेड है, मुझे क्या करना चाहिए? देखिए ये जो हीटिंग का प्रॉब्लम है iPhone के अंदर, जो camera के अतराफ और आपको सामने उसी जगह पे देखने मिलता है, ये कॉमन प्रॉब्लम है और ऑलमोस्ट सभी iPhone पे आपको ये देखने मिलेगा अगर आप आउटडोर्स में शूट कर रहे हो या कोई हैवी टास्क कर रहे हो तो। तो आपको भी यही सजेशन रहेगा मेरा कि आप एक बार सर्विस सेंटर में दिखा लो, अगर सच में जेन्युइनली कुछ ज्यादा प्रॉब्लम है, ओवर हीटिंग हो रहा है, बहुत ज्यादा हीट हो रहा है, आपके डिवाइस में कुछ इशू है, तो आपको वहां पे रिपेयर या रिप्लेसमेंट देखने मिलेगा। या फिर आप किसी और यूजर के साथ वो चीज कंपेयर कर सकते हैं, या फिर आप एक डिजिटल थर्मोमीटर ले सकते हैं जिससे आप टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। अगर बहुत ज्यादा ओवर हीट हो रहा है तो एक कंसर्न भी है क्योंकि आपकी battery भी फट सकती है, लेकिन उतना ओवर हीट नहीं हो रहा है, नॉर्मल हीटिंग है, तो वो नॉर्मल हीटिंग तो सभी iPhone में कॉमन प्रॉब्लम है। अगला क्वेश्चन है सिमरन का, बोलती है कि Apple Watch सीरीज 8 में कौन सा वर्जन मुझे बाय करना चाहिए, सीरीज 8 का 45 mm GPS या 41 mm cellular. तो सिंपल सी बात है, सेल्यूलर तब आपको लेना चाहिए जब आप फोन घर पे छोड़ के सिर्फ वॉच पहन के बाहर वॉक पे जॉगिंग करने जाती हो तो, क्योंकि आपके जो फोन कॉल्स होंगे वो आपकी वॉच के जरिए से आपको दिखाई सुनाई देंगे, आप उनको ले सकते हैं, किसी को कॉल भी कर सकते हैं और सारा काम आपके फोन का आपकी वॉच पे हो जाएगा जब आपका फोन आपकी वॉच से दूर है तो। लेकिन उसमें कॉम्प्रोमाइज ये रहेगा कि डिस्प्ले जो है उसका छोटा है, अब आपकी कलाई अगर पतली है तो छोटे डिस्प्ले से आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मैं तो प्रेफर करता हूँ बड़ी डिस्प्ले वाली वॉच, लेकिन सेलुलर एक इंपॉर्टेंट फंक्शनैलिटी है, खासतौर पे अगर आप फोन से दूर रहते हो, अपनी वॉच पहन के कहीं बाहर जाते हो तो। अगर ऐसा आप नहीं करते हो तो फिर आप जीपीएस वाली के साथ जा सकते हो। अगला क्वेश्चन है योर आशु का, ये बोलते हैं कि SE 4 जो है iPhone SE 4 ये आएगा क्या, आप बताओ इसके बारे में। तो iPhone SE 4 आने के चांसेस है, अब देखते हैं मार्च में ये लोग इसको लॉन्च करते हैं या नहीं करते हैं। बहुत ज्यादा इसके कोई कंफर्म रूमर्स या कंफर्म लीक्स तो अभी हमको फिलहाल दिखाई सुनाई नहीं दे रही। अभी सारा कॉन्सेंट्रेशन जो है ये मैक के इवेंट पे है जो अभी थोड़े दिन में आपको देखने मिलने वाला है, नए मैकबुक्स वगैरह उसमें लॉन्च होने वाले हैं। अब SE 4 कैसा हो सकता है तो iPhone 10R के जैसी बॉडी में और सिंगल camera सेटअप के साथ आने के चांसेस है, और ऐसा आएगा तभी उसका मजा है। अगर फिर वही iPhone 8 की बॉडी में एप्पल निकाल दे तो फिर उसका मजा नहीं रहने वाला। अगला क्वेश्चन है राहुल गुलाटी का, बोलते हैं एप्पल का जो इवेंट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को है, यानी कि वही मैक इवेंट, इसमें AirPods Pro 3 लॉन्च हो सकते हैं क्या? मुझे एयरपॉड्स लेना है, प्रो 2 अभी लेने चाहिए या वेट करना चाहिए? जितना अभी अंदाजा लगाया जा रहा है इस इवेंट के अंदर जो है नए मैक लाइनअप को एप्पल लॉन्च करने वाला है और उससे रिलेटेड एक्सेसरीज में टाइप सी वगैरह देने वाला है। एयरपॉड्स की अभी फिलहाल कोई भी लीक्स और रूमर सामने निकल के नहीं आई है, तो अभी मैक ही आने वाले हैं और एक बार मैक लॉन्च हो जाते हैं उसके बाद आप सोच समझ के ये डिसीजन ले सकते हैं आपके एयरपॉड्स का। हार्डली कुछ दिन बचे हैं इस इवेंट को। अगला क्वेश्चन है प्रथम का, बोलते हैं iPhone 15 में जो फीचर दिया है battery चार्ज को लिमिट करने का, वो अच्छा फीचर है क्या ये, लेकिन अपडेट के जरिए से बाकी iPhone में आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि फीचर काफी सही है। बिल्कुल फीचर बहुत अच्छा है, चार्जिंग को लिमिट करना अच्छा है, 80% पे battery हेल्थ अच्छी मेंटेन करके रख सकता है, बार बार देखने की जरूरत नहीं होती कितना चार्ज हुआ है। लेकिन एप्पल बीइंग एप्पल, पता है आपको कैसी हरकतें करते हैं, लेटेस्ट फोन में ऐसे फीचर्स दे देंगे जो पुराने फोन में दे सकते हैं, लेकिन बस उसको रेस्ट्रिक्ट करके रख देते हैं ताकि लोग लेटेस्ट फोन की तरफ जाए। मैं तो चाहता हूं कि ये सॉफ्टवेयर फीचर जो है ये आ जाए पुराने iPhone के अंदर भी, लेकिन एप्पल इसको देगा या नहीं देगा या आगे आने वाले फ्यूचर अपडेट्स में ही पता हमको चलेगा। अभी फिलहाल इससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी न्यूज नहीं है कि एप्पल ये चीज करने वाला है, तो फिलहाल यही मान के हम चलते कि एप्पल ये चीज नहीं करेगा। अगला क्वेश्चन है समीर राठौड़ का, बोलते हैं iPhone 15 pro लिया है, 10 से पंद्रह हजार वाले फोन के जितना ही battery बैकअप निकाल के दे रहा है, गेमिंग करता हूं, दिन में 2-3 बार चार्ज करना पड़ता है, सजेशन क्या रहेगा, 15 प्लस पे शिफ्ट हो जाओ या फ्यूचर अपडेट्स में कुछ सोल्यूशन मिलेगा? फ्यूचर अपडेट में कोई भी सोल्यूशन नहीं मिलने वाला है। अभी जो आपका 15 प्रो battery लाइफ निकाल के आपको दे रहा है, 10,000 वाले फोन की दे रहा हो या 2,000 वाले फोन की दे रहा हो, वो उतनी रहने वाली है। आप गेमर है तो गेमिंग में ज्यादा battery यूज होती है और 15 प्रो की battery उतनी आउटस्टैंडिंग नहीं है जितनी 15 प्लस या 15 pro max की है। तो अगर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश वाला डिस्प्ले की जरूरत नहीं है तो 15 प्लस पे शिफ्ट हो जाओ, आपको सिग्निफिकेंटली ज्यादा battery लाइफ उसमें देखने मिलेगी। और अगर आपको इस पे ही रहना है, आपके लिए डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट इंपॉर्टेंट है, तो एक मैग सेफ battery पैक में इन्वेस्ट कर लो, आपको चार्जिंग के साथ साथ गेमिंग का भी वहां पे इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मतलब वायर के साथ जुड़े रहने की जरूरत नहीं है, किसी भी दीवार के नजदीक आप पीछे चिपका और आपका काम हो जाएगा। लेकिन फोन ओवरहीट भी होने वाला है आपके यूज में और फोन जो है उसकी battery हेल्थ भी जल्दी गिरने वाली है आपकी। अगला क्वेश्चन है डेमन स्लेयर का, ये बोलते हैं कि यूट्यूबर जो है एक ऐप को प्रमोट कर रहे हैं, Blackmagic camera app. वो बोलते हैं कि ये बेटर फोटोज और वीडियोस क्लिक करता है then built in camera app. आपको इसके बारे में क्या लगता है, क्या कोई रियल डिफरेंस है? मैं iPhone 11 करंटली यूज कर रहा हूं। देखिए ये जो camera ऐप है ये प्रो camera ऐप है, यानी कि इसमें प्रो फीचर्स मिल जाते हैं आपको, फोकस एडजस्ट करना है, आईएसओ एडजस्ट करना है, बहुत सारी चीजें आप मैनुअली इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको प्रो camera ऐप की जरूरत है तब आप इसके लिए जाइए, क्योंकि जितना मैनुअल कंट्रोल आप इस्तेमाल करेंगे उतने बेटर फोटोज वीडियोस आप निकाल सकते हैं। लेकिन क्या आपके पास उतना टाइम है, क्या आप एक कंटेंट क्रिएटर हो या आपको उसकी कोई जरूरत है या आपको खुद सोचना पड़ेगा। हम लोग खुद भी जब iPhone के camera से रील्स बनाते हैं या वीडियोस के अंदर भी कुछ बीरोज वगैरह लेते हैं तो हम लोग ये सब सेटिंग के अंदर जाते नहीं है। बस iPhone का camera अपने आप में इतना अच्छा है कि वीडियो रिकॉर्डिंग क्लिक करो और सारी चीजें अच्छे से हो जाती है। फिर भी आप उसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहते हैं तो आपको प्रो ऐप्स की जरूरत पड़ेगी। अगला क्वेश्चन है अरसलान का, ये बोलते हैं iPhone 13 14 में कंफ्यूज हूँ, कौन सा लेना चाहिए, मुझे 3-4 साल फोन को चलाना है, हैवी यूजर हूँ, गेम भी खेलता हूँ, कौन सा लेना चाहिए, मुझे camera के बारे में ज्यादा परवाह नहीं है, क्रैश डिटेक्शन सैटेलाइट फीचर्स की जरूरत नहीं है, तो इनमें से कौन सा लेना चाहिए। iPhone 14 की रिपेयर कॉस्ट 13 की रिपेयर कॉस्ट से कम है क्या, बैक ग्लास टूटने पे ये भी बताइए। तो हाँ, नए वाले जो iPhone है उनमें बैक ग्लास रिपेयर को एप्पल ने थोड़ा सा सस्ता और आसान भी किया है। रही बात 13 और 14 में, देखिए अब ज्यादा दिन आप चलाना चाहते हो तो आपको जो है नया वाला जो फोन होता है वही लेना चाहिए कि उसमें स्लाइटली सारी चीजें जो है थोड़ी थोड़ी करके बेटर ही होती है। भले ही camera में आपको ज्यादा दिलचस्पी नहीं है, फिर भी कभी ना कभी आप camera को यूज करेंगे और जब भी यूज करेंगे तब आप उस चीज को जो है खुश भी हो जाएंगे कि हाँ मेरे पास एक बेटर फोन है। तो थर्टीन या फोर्टीन में से दोनों में से किसी के लिए भी आप जा सकते हैं। फोर्टीन एक बेटर चॉइस है और फोर्टीन प्लस जो है ज्यादा बेटर चॉइस रहेगी क्योंकि आप एक गेमर हो। अगला क्वेश्चन है गुरदीत सिंह का, ये बोलते हैं फिफ्टीन प्रो मैक्स का हीटिंग इशू और बैक ग्लास ब्रेकिंग इशू आ रहा है, क्या और भी कोई इशू है, अभी लेना चाहिए या प्रोडक्शन ठीक होने का वेट करना चाहिए? प्रोडक्शन में कोई ठीक नहीं होने वाला, प्रोडक्शन में कोई चेंज नहीं होने वाला। Heating issue already Apple solve कर चुका है और अभी फोन ओवरहीट नहीं होता है। आउटडोर में वीडियो वगैरह लेंगे उस टाइम पे गर्म होता है, लेकिन ओवर हीटिंग का जो प्रॉब्लम था रेगुलर यूज में या चार्जिंग के दौरान वो एप्पल अपडेट के जरिए से फिक्स कर चुका है इस फोन में। रही बात बैक ग्लास क्रैकिंग का, तो बैक ग्लास क्रैक नहीं हो रही लोगों की, लेकिन इस तरीके से जोर से जिस यूट्यूबर ने दबाया था उसके बाद जो है बहुत आसानी से वो बैक ग्लास ब्रेक हो गई थी, जो कि फोर्टीन वगैरह में हमने देखा था, मतलब फोर्टीन प्रो मैक्स की बात कर रहा हूँ कि वो आसानी से ब्रेक नहीं होती थी। क्यों ऐसा है? क्योंकि जो बैक ग्लास है इसका वो स्टील प्लेट से चिपका हुआ नहीं है, जो कि फोर्टीन प्रो मैक्स के अंदर चिपका हुआ है, उसको मजबूत बनाता है वो। लेकिन यहाँ पे बैक ग्लास का रिपेयर सस्ता किया है, बैक ग्लास को चेंज करना आसान किया एप्पल ने, इसलिए यहाँ पे इसको कमजोर भी बना दिया है। तो अब ये जो है एक ट्रेड ऑफ तो है जरूर कि यहाँ पे ये नाजुक है पहले के मुकाबले, लेकिन अगर आप अच्छा केस यूज करते हैं कभी भी आपके फोन में कुछ ये बैक ग्लास टूटने उठने का प्रॉब्लम नहीं आने वाला, आप ले सकते हैं फोन। अगला जो कमेंट है दोस्तों वो है कुणाल का, ये बोलते हैं कि पहले मैं iPhone यूज करता था लेकिन मैं स्विच हो गया एस ट्वेंटी टू पे सैमसंग के, बहुत ही घटिया एक्सपीरियंस मुझे आया, पैथेटिक एक्सपीरियंस था और पचास हजार रुपए के लिए बिल्कुल भी वो जस्टिफाइड नहीं था। मैंने iPhone 15 फिर से ले लिया है और सैमसंग को मैंने अपने सेकेंडरी डिवाइस के तौर पर रखा है। ये कंपनी असली में जो है लोगों को फूल बनाती है और उनको वो प्रोवाइड करना चाहिए जो प्रोडक्ट्स कस्टमर्स डिमांड करते हैं, जस्ट लाइक एप्पल। तो मैं तो यही बोलूंगा दोस्तों आपको, अगर सैमसंग का कोई फोन अच्छा है, जेन्युइनली अच्छा है, वो है S23 ultra. इसके अलावा मुझे सैमसंग के लाइनअप में कोई फोन जो है ढंग का लगता नहीं, और मिड रेंज के और लो एंड के फोन तो सैमसंग के बिल्कुल भी कचरा है। एस ट्वेंटी टू से एस ट्वेंटी थ्री से आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट करेंगे, बहुत आउटस्टैंडिंग फोन उसको समझेंगे और लेंगे, आपके पैसे बर्बाद होने ही वाले। अब ये भाई साहब क्योंकि पहले iPhone यूजर थे तो उनको पता चला कि वो क्या चीज मिस कर रहे हैं, कैसा था क्वालिटी iPhone के ऊपर, और उसके बाद सैमसंग के इस फोन के ऊपर उनको क्या क्वालिटी देखने मिल रही है। तो इसलिए अगर आपको कभी भी सैमसंग पे जाना है, पैसा अच्छा है, बजट अच्छा है, तो S23 ultra वगैरह जो ये हाई एंड का फोन है इसके लिए जाना तो आप सेटिस्फाइड रहेंगे, अदरवाइज ये बाकी जो फोन है सैमसंग के नीचे वाले बेकार है एकदम। अगला क्वेश्चन है अबूत का, ये बोलते हैं कि मैं एंड्रॉइड यूजर हूँ, iPhone की battery हेल्थ पे मुझे जो है डाउट आ रहा है, मुझे प्रो सीरीज लेना है लेकिन डाउट आ रहा है मुझे उसके ऊपर। क्या डाउट आ रहा है कि मैं इतना घंटे कॉल करता हूँ, ओटीटी बिंज वॉच करता हूँ, बेसिक फोटोग्राफी करता हूँ, तो तीन चार साल में कितनी डिग्रेड हो जाएगी battery हेल्थ। मेरे भाई हर battery, चाहे वो एंड्रॉइड फोन की हो, iPhone की हो, किसी भी फोन की हो या लैपटॉप की आपकी हो, वो डिग्रेड होती है, उसको आप बचा नहीं सकते। आप यूज करते रहेंगे, चार्ज करेंगे, डिस्चार्ज होगी, ओवरहीट होगी, हर चीज हर तरीके से वो कभी ना कभी कहीं ना कहीं डिग्रेड होती ही चली जाएगी। इसमें iPhone में कुछ स्पेशल battery नहीं लगाई है एप्पल ने जो खत्म होती जाती है दिन ब दिन यूज करने पे। तो एंड्रॉइड फोन में भी वो चीज है, iPhone में भी वो चीज है, बस एंड्रॉइड फोन में आपको battery हेल्थ का कोई नंबर नहीं दिखाता, इसलिए आप परेशान हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन है गुजराल का, बोलते हैं S23 ultra new लिया, एक वीक हो गया लेकिन battery बहुत जल्दी ड्रेन हो रही है और हीट भी बहुत हो रहा है, कुछ सजेस्ट करो क्या करना चाहिए। पहले मेरे पास फोर्टीन प्रो मैक्स था, बहुत बढ़िया बैकअप देता था। देखो S23 ultra पे आप आए हो फोर्टीन प्रो मैक्स से, आपको थोड़ा समझना पड़ेगा फोन का यूजेज, उसको ऑप्टिमाइज कैसे करना है, उसकी सेटिंग वगैरह कैसे ट्वीक करनी है, वो प्रॉपरली आप कर लो। ये फोन एक्चुअल में बहुत अच्छा है और यहाँ पे ओवर हीटिंग और battery ड्रेन का इशू इस फोन में ना के बराबर है। मतलब मैंने इसको अच्छा खासा यूज किया है, जब मैं 14 pro max यूज करा था, साथ में ये फोन मेरा दूसरा मैं इस्तेमाल करता था। अभी फिलहाल फोल्ड फाइव यूज कर रहा हूँ। अभी मेरे पास OnePlus Open भी यहाँ पे रखा हुआ है, सोच रहा हूँ इसको यूज करूँ, फोल्ड फाइव को यूज करूँ, इसको यूज करूँ, सब कंफ्यूजन है। लेकिन फिर भी यहाँ पे ये फोन जो है एक्चुअल में एक काफी बढ़िया प्रोडक्ट है। और अगर आपके फोन में जो ट्विक्स करने के बाद भी प्रॉब्लम आती है तो आप सैमसंग में दिखा लो एक सर्विस सेंटर पे, ताकि आपका ये इशू जो है सॉल्व हो जाए, क्योंकि हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, आपके पर्टिकुलर मॉडल में कुछ फॉल्ट भी हो सकता है जरूर। अगला क्वेश्चन है पप्पू टेक का, बोलते हैं वॉच अल्ट्रा वन है मेरे पास, क्या अल्ट्रा टू मुझे लेना चाहिए, इसमें डिफरेंस क्या है? तो इस पर डिफरेंस जो है थ्री थाउजेंड निट्स की ब्राइटनेस का है, नई चिपसेट का है और डबल टैप वाले फीचर का है, जिसकी वीडियो आप देख चुके होंगे हमारे चैनल पे। तो डबल टैप में क्या होता है, इस तरीके से आप टैप करेंगे तो आपका call receive and video skip कर सकते हैं या वीडियो प्ले पॉज कर सकते हैं, ये कुछ चीजें है। बाकी इतना कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, कोई सेंस नहीं बनता अपग्रेड करने का। अगला क्वेश्चन है जरीफ हुसैन का, बोलते हैं App tracking जो है iPhone में वो थर्ड पार्टी ऐप्स को रोकती है ट्रैक करने के लिए, फिर भी मैं एफबी पे वीडियो देखता हूँ फेसबुक पे तो उससे रिलेटेड वीडियो आती रहती है। तो मेरे भाई आप उस ऐप के ऊपर, उस वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर्ड हो, आपने अकाउंट बनाया हुआ है, उसमें आपकी वॉच हिस्ट्री होती है और आप जो भी सर्च करते हो वो सारी चीजें वो लोग जो है नोट डाउन करते ही है, रिकॉर्ड करते ही है, और उनका एल्गोरिदम ऐसा बनाया गया है कि आप जो वीडियो देखते हो उससे रिलेटेड वीडियो आपको दिखाए। तो ये एक्टिविटी ट्रैक करने की बात नहीं हो रही, दूसरी एक्टिविटी ट्रैक करने की बात हो रही है। फोन कैसे यूज करते हो, आप शॉपिंग कहाँ पे करते हो, क्या कुछ करते हो, तो वो सारी चीजों को वो रेस्ट्रिक्ट करता है। अगला क्वेश्चन है सुशील सुतार का, ये बोलते हैं कि मैकबुक एयर एम वन मैंने लिया है, क्या आप रिकमेंड करेंगे उसकी बैक पैनल को लैमिनेट करने का? मैं इसको स्क्रैचलेस रखना चाहता हूँ। आप उसको स्क्रैचेस लगने के चक्कर में उसको खराब कर लेंगे, तो इसलिए बेटर है कि आप लैमिनेट वगैरह मत करें, क्योंकि जो ये डिवाइसेस होते हैं इनके अंदर से हीट निकलना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। हो सकता है लैमिनेट करके आप किसी उसके वेंट को जो है कवर कर दे, जिसके बाद हीट वहां से प्रॉपरली बाहर ना निकले। तो ये सब लैमिनेशन वगैरह के चक्कर में मत जाइए, जैसा है आपका मैकबुक उसको यूज कीजिए, अच्छा सा एक कैरी केस इस्तेमाल कीजिए, आपका मैकबुक स्क्रैचलेस रहेगा। अगला क्वेश्चन है ध्येय का, ये बोलते हैं कि iPhone 15 प्लस और 15 प्रो में कौन सा iPhone बेटर है? अगर आपको वन ट्वेंटी का रिफ्रेश रेट चाहिए, एक एक्स्ट्रा camera लेंस चाहिए और मैक्रो फोटो वगैरह आपको लेना है तो 15 प्रो बेटर है। लेकिन 15 प्लस जो है मुझे ओवरऑल एक बेटर डिवाइस लगता है due to its large screen और बड़ी battery और मस्त फोन है एकदम। मतलब इस बार के जो नॉन प्रो फोन्स है मुझे बहुत प्यारे लगे, बहुत अच्छे लगे और एक्चुअल में इनकी इन हैंड फील भी बहुत अच्छी है। अगला क्वेश्चन है परेश का, बोलते ट्वेल्व प्रो लिया था आपका वीडियो देख के, क्या अभी मैं iPhone 15 ले सकता हूँ? मुझे ओल्ड फोन सेल करना है तो कहाँ पे बेचूं? मेरे पास एयरपॉड्स प्रो है जो सिर्फ एक ईयर सिक्स मंथ यूज किया है, खराब हो गए हैं, तो क्या लेना नया चाहिए मुझे या बीस बाईस हजार में कोई और लेना चाहिए? एप्पल के ईयरबड जो है जल्दी खराब होते हैं, उन पे पैसा डाल के मतलब नहीं है। तो 15 आप बिल्कुल भी ले सकते हो, 12 प्रो के ऊपर एक अच्छा अपग्रेड है, भले एक camera इसमें कम है लेकिन आप सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट से ही सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश पे जा रहे हो, आपको वहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बाकी फोन बहुत ही प्यारा है, बहुत अच्छा है, बेटर Battery लाइफ, एक टाइप सी पोर्ट भी आपको इसमें देखने मिल जाएगा, तो काफी सही फोन है। रही बात बड्स की, तो आप सोनी के ईयरबड्स को जो है चेकआउट कर सकते हैं। X M one thousand M जो सोनी के नए आए हैं, वही प्राइस रेंज में उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन iPhone यूज़ कर रहे हो तो एयरपॉड्स के लिए जाना ज्यादा समझदारी है। अगला क्वेश्चन है जगमीत का, ये फिफ्टीन प्लस लिया है, तीन वीक्स हुआ है, स्क्रीन पे क्रैक आ गया है थोड़ा टॉप राइट कॉर्नर पे, वारंटी में होते हुए भी बोल रहे हैं चौंतीस हजार रुपए लगेंगे स्क्रीन का, सजेस्ट करो आप क्या करो। भाई आपको देने ही पड़ेंगे क्योंकि ये वारंटी है, ये इंश्योरेंस नहीं है। इंश्योरेंस में फोन टूटने पे आपको फ्री में रिपेयर हो जाता है या मिनिमम कॉस्ट पे। वारंटी जो होती है वो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट के अगेंस्ट होती है। फोन आप गिराएँगे तोड़ेंगे थोड़ी ना ये लोग फ्री में आपको रिपेयर करके देंगे, आपको पैसे देने ही होंगे। अगला क्वेश्चन है नफीन का, ये बोलते हैं कि रील्स वीडियो बनाते हैं कि और फोर के सिक्सटी पे शूट करना चाहिए टेन एटी सिक्सटी पे, क्योंकि फोर के पे शूट करेंगे तो एफ बी इंस्टाग्राम सपोर्ट नहीं करते, क्या उसको एक्सपोर्ट करना चाहिए टेन एटी पे और उसकी वजह से क्या क्वालिटी डिक्रीज हो जाएगी। मैं क्या करता हूँ आपको बता देता हूँ, अगर आपने मेरे रील्स और शॉर्ट देखे होंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि काफी हाई क्वालिटी के और मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ उससे। सबसे पहली बात, लाइटिंग जो है प्रॉपर आपकी होनी चाहिए। फोन जो है आपका अगर iPhone है तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि बेस्ट रील्स और शॉर्ट जो है iPhone के ऊपर ही शूट करते हैं लोग और उसी से जो है बेस्ट वीडियो बनती है। आप फोर के थर्टी या फोर के सिक्सटी दोनों में से एक जो है चूज कर लो, उस पर आप शूट करो। और जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो टेन एटी पी थर्टी या टेन एटी पी सिक्सटी, मतलब फोर के थर्टी पे किया तो टेन एटी पी थर्टी पे आप उसको एक्सपोर्ट करो और अपलोड कर दो। आपकी वीडियो जो है बहुत अच्छी क्वालिटी में जो है वहां पे अपलोड हो जाएगी। ये फोन का स्क्रीन इतना बड़ा नहीं है कि इस पे आपको फोर के में ही वो रील या शॉर्ट जो है देखनी होती है। टेन एटी पे एक्सपोर्ट करेंगे तो बेस्ट क्वालिटी में वहां पे रहेगा, क्योंकि इंस्टाग्राम और एफ बी जो है फोर के वीडियोस को कंप्रेस करते हैं जिससे क्वालिटी लॉस होती है। तो टेन एटी पी करेंगे तो उतना कंप्रेशन नहीं होगा, इसकी वजह से अच्छी क्वालिटी आपको मिलेगी। और जब आप अपलोड करेंगे तो वहां पे upload on wifi at highest quality वाली जो सेटिंग होती है वो भी चूज कर लेना। अगला क्वेश्चन है समीर का, बोलते हैं थर्टीन प्रो है मेरे पास जो सिक्सटीन डॉट सिक्स पे चल रहा है, सिक्सटीन डॉट सेवन डॉट वन पर अपग्रेड करना चाहता हूं बट नहीं हो रहा है, software update failed दिखा रहा है, क्या करूं? तो या तो आप मैक से कनेक्ट करके अपडेट कर सकते हैं। अगर मैक से कनेक्ट करने पे iOS सेवनटीन ही दिखा रहा है तो आप जो है मैक में मैन्युअली भी वो सॉफ्टवेयर अपडेट डाउनलोड करके वहां पे अपडेट कर सकते हैं। I P S W dot M E इस वेबसाइट से सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके फिर मैक के फाइंडर या पीसी के आईट्यून्स से आपके फोन पे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है डॉक्टर प्रतीक का, बोलते हैं ये एप्पल लवर है क्यों करते हैं क्यू एन ए? भाई एप्पल लवर है, सैमसंग लवर है, कुछ भी लवर है, क्यू एन ए करना जो है हमारा फर्ज बनता है, क्योंकि हमारे जो व्यूअर्स हफ्ता भर हमारी वीडियो देखते हैं, वीक के एंड में उनका ये हक बनता है और हमारा फर्ज बनता है कि उनके सवालों का जवाब हम दे। हर किसी के सवाल का जवाब तो दे नहीं सकते, लेकिन ऐसे सवाल जरूर चूज करके लाते हैं जिससे सबका भला हो सके, बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। रही बात आपकी, तो आप टेंशन मत लीजिए, आप भी हमारा क्यू एन ए एंजॉय करते हैं, हम जानते हैं। और आप डॉक्टर है तो उल्टी जुलाब की दवाई देने पे ज्यादा फोकस करने की आपको जरूरत है, और यहाँ पे क्यू एन ए करना है नहीं करना है वो हम पे छोड़ दीजिए आप। अगला क्वेश्चन है नरेंद्र का, ये बोलते हैं iPhone 14 सेल में परचेस किया था फिफ्टी थाउजेंड में, लेकिन कुछ गड़बड़ हो गई जिसकी वजह से फिफ्टी फाइव थाउजेंड का ये उनको पड़ा, पर फ्लिपकार्ट वाले इनवॉइस उनको फिफ्टी थाउजेंड का दे रहे हैं, तो क्या करना चाहिए? इनवॉइस में चेंज नहीं कर रहे हैं, कंज्यूमर कोर्ट जाओगे? बिल्कुल आप कंज्यूमर कोर्ट जाइए, आपने जितना पैसा दिया है उसके अगेंस्ट आपको इनवॉइस मिलना चाहिए। फ्लिपकार्ट वाले जीएसटी की चोरी करते हैं, जितना मैंने देखा है जीएसटी का आपको इनवॉइस देंगे नहीं, क्यों नहीं देते इनवॉइस ये समझ में नहीं आता। जब आप पैसा दे रहे हो तो आपको जीएसटी का इनवॉइस मिलना चाहिए। आपका फर्म है जीएसटी रजिस्टर्ड या नहीं है, आपके नाम पे जीएसटी इनवॉइस मिलना चाहिए, और रजिस्टर्ड जीएसटी फर्म है आप उसको क्लेम भी कर सकना चाहिए, लेकिन लोग करने देते नहीं। तो एक बहुत बड़ा इशू है। पिक्सल एट प्रो मैंने खरीदा एक लाख सात हजार रुपए का, अब उसमें अच्छी खासी जीएसटी आप तो हिसाब लगा सकते हैं बीस हजार प्लस की जीएसटी है जो कंप्लीट मेरी लॉस हो गई, जबकि मुझे मिलना चाहिए था एज अ बिजनेस क्रेडिट, क्योंकि अपना फोन का रिव्यू का गैजेट्स का ही बिजनेस है, लेकिन मेरा लॉस हो गया फ्लिपकार्ट की इस पॉलिसी की वजह से। तो आप बिल्कुल कंज्यूमर कोर्ट जाइए और इनके ऊपर जो है केस कीजिए। अगला क्वेश्चन है अमर शर्मा का, ये बोलते हैं फोर्टी फाइव थाउजेंड तक का बजट है, सीरीज नाइन लेना सेंस बनता है या अल्ट्रा वन यूज लेना चाहिए, क्योंकि मैं अल्ट्रा वन की बैटरी लाइफ की तरफ ज्यादा इंक्लाइंड है। देखो भाई, नया लेना जो है वो ज्यादा समझदारी होती है, खास करके वॉचेस के मामले में। आपको पता नहीं है पहले वाले यूजर ने उसको किस तरीके से यूज किया है। रही बात इन दोनों वॉचेस के बीच में कंपैरिजन की, तो भाई अल्ट्रा वन जो है ज्यादा सेंस मेक करती है, क्योंकि एक्चुअल में बहुत अच्छी बैटरी लाइफ है। सीरीज नाइन है मेरे पास, लेकिन मैं उसको यूज बिल्कुल भी करना जो है पसंद नहीं करता, जस्ट बिकॉज की बैटरी लाइफ की वजह से, और कोई रीजन नहीं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे विक्रम का है। विक्रम बोलते हैं कि बिलियन प्लस एंड्रॉइड यूजर्स है, उनकी सेफ्टी का ध्यान रखता है गूगल। S23 ultra जिस मैडम के पास था पिछले क्यू एन ए में, उनकी खुद की गलती से वो हैक हुआ है और यहाँ पे जो है वार्निंग आ जाती है और यहाँ पे जो है नॉक्स की सिक्योरिटी भी है इसके अंदर और ये है एंड ब्ला ब्ला ब्ला। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ विक्रम, देखो भले ही उनकी गलती हो, लेकिन ये गलती जो है ये एंड्रॉइड साइड पे होने की ज्यादा पॉसिबिलिटी है, क्योंकि साइड लोडिंग वहां पे पॉसिबल है, IOS में वो चीज है नहीं। और रही बात एंड्रॉइड बैशिंग की जो आप यहाँ पे लिख रहे हो, तो ये स्क्रीनशॉट यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, एंड्रॉइड अथॉरिटी का वेबसाइट का ये स्क्रीनशॉट मैंने लिया हुआ है। आप सिर्फ इतना डाल दो S twenty three ultra hack Google के ऊपर, और यहाँ पे देख लेना ये जो कॉन्टेस्ट हुआ था टोरंटो में कनाडा के अंदर, यहाँ पे S23 ultra दो बार हैक हो गया फर्स्ट डे पे ही। और ये लेटेस्ट एंड्रॉइड सॉफ्टवेयर वर्जन जो है चला रहा था with latest security patches. Apple के फोन्स और गूगल के पिक्सल फोन्स भी यहाँ पे हैक हो जाते हैं, लेकिन फर्स्ट डे जो है ये पिक्सल फोन्स और iPhone जो है वो हैक नहीं हुए, लेकिन S23 ultra दो बार हैक हो गया। तो आप सोच लेना नॉक्स की सिक्योरिटी हैकर्स ने कहां पे घुसा दी। अगला क्वेश्चन है स्पेस टेक विजन का, ये बोलते हैं एंड्रॉइड भी है iPhone भी है, बट एंड्रॉइड जो है आपकी प्रोडक्टिविटी को इंप्रूव करता है, मल्टीटास्किंग प्रोवाइड करता है और आपको फ्रीडम देता है। तो आप एक बिजनेसमैन है तो एंड्रॉइड लीजिए, और अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट है तो आपकी चॉइस है। लेकिन मेरे भाई बिजनेसमैन ज्यादा लेते हैं iPhone, आप खुद ही देख लेना जितने भी बिजनेसमैन आपके आसपास है उनमें से मैक्सिमम जो है वो iPhone यूजर्स ही रहते हैं। तो डिपेंड करता है कि कौन से टाइप का बिजनेस है। ऐसा कोई बिजनेस है जिसपे ज्यादा डॉक्यूमेंट्स का काम है, फोन में यहाँ से उठा वहां कॉपी पेस्ट कर और बहुत सारी इस तरीके की चीजें, तो आपके लिए एंड्रॉइड काफी सही रहता है। और आपके बिजनेस के अंदर कुछ ऐसे एप्लीकेशंस है कि वो चीज जो है सिर्फ एंड्रॉइड पे ही चल सकती है, उस मामले में भी एंड्रॉइड बेटर रहता है। लेकिन आप डायरेक्टली ऐसा नहीं बोल सकते कि आप बिजनेसमैन है तो आप एंड्रॉइड पे जाइए और कॉलेज स्टूडेंट है तो आपकी मर्जी। तो भाई जब कॉलेज स्टूडेंट की अपनी मर्जी है और बिजनेसमैन जो है वो एंड्रॉइड लेना चाहिए, तो फिर iPhone इतने जो लाखों करोड़ों दुनिया में बिक रहे हैं, टॉप पे iPhone है मोस्ट सेलिंग फोन्स की लिस्ट में, वो खरीद कौन रहा है। अगला क्वेश्चन है बीनू लिंबू का, ये बोलते हैं कि तेरे मामा के घर पे बनता है iPhone. तो मेरे मामा के घर पे iPhone बनता है मेरे भाई, लेकिन आप मेरे मामा के घर के वॉचमैन हैं, आपका काम है घर की हिफाजत करना, आपका काम है कि वहां के जो सीक्रेट्स है, जो भी चीजें हो रही है वो अपने दिल में रखना, और आप यहाँ पे आके पब्लिक के सामने हमारे क्यूएनए में उसको लीक कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है। जिस घर का आपने नमक खाया है उसके साथ नमक हरामी मत करो, जिस थाली में खाना खाते हो उसमें छेद मत करो मेरे भाई। तो ये था दोस्तों आज का हमारा संडे क्यूएनए, उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। वंस अगेन दोस्तों काफी मजा आ गया अपने चैनल को देख के। फोर्ब्स की लिस्ट में आपको भी बहुत मुबारक, मुझे भी बहुत मुबारक। वंस अगेन उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आया लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.